अलेकुम असलाम कैसे हैं बाशार्ट निकालने का मौका दिया हमारे भाईयों निकाल ली और मुबारक आपको पूरे पैनल को जिसने भी लोग देख रहे हैं टीवी पे और पाकिस्तान क्रिक्ट बोड को जिस तरह से आज का दिन गुदरा है बड़ा मुश्किल था लेकिन प South Africa को हराती है तो फिर obviously यार बहुत लखी टीम हो आप और पाकिस्तान मैं बता रहा हूँ अब इस वर्ल्ड कप की सबसे डेंजरस टीम है आप माने ना माने ये इनका दिन रहेगा ना तो ये किसी भी टीम को हरा सकती है ऐसा नहीं अब टॉप चार टीम आपको पता इंडिय इंडिया का इंग्लेंड से पाकिस्तान का है न्यूजिलेंड से अब भी हाल फिलाल का फॉर्म देखे तो न्यूजिलेंड बैटर टीम है तभी वह वहाँ पर नंबर वन है इंग्लेंड का हाल फिलाल का फॉर्म देखे अगर उनके बैस्ट वन को ना देखे तो इंग्लें कर रहा है इंडिया पाकिस्तान का फाइनल होने वाला है अब यह तो पता चलेगा बाद में पहले यह पूरा वीडियो देखते हैं वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज को सब्सक्राइब कर दुपार में मैच था और बड़ा यूटलाइज किया थारे बॉलर्स में हमारे रिवर्स सुइन को आइधिंक यही हमारी की हो सकती आगे जाके भी यही हमारी की हो सकती आगे जाके हैं अजिए बाई I think first of all तो जब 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 समय था I think that balling अगर आप बात करें शेहिन शाह जैसे मैंने पहले भी का था अंडर कुक था इस टोर्नामिट से पहले आप देखा कि उसको टाइम मिल रहा है वापस वो आ रहे है बालिंग उनकी बेतर से बेतर होई जा रही है तेज बाल इनी की लेकिन कंट्रोल बहुत बेतर था अरली आन जो है ना अरली विकट जो मिला पहला विकट उनको मिला वो इंपोर्टन विकट था और उसके बाद जो लेटर हाफ में जिससरा I think Nassiim ने बालिंग की जिससरा सारे बालर ने हारिस, Nassiim and then Shadab का जो है वो I think वो थोड़ा सा एक वो ट्विटर पे चल रहा है काफी वो लखी डिसियन हमारे लिए था which we can take it अनी डे, that's umpire, third umpire ने किया, technology के होने के साथ उसने वो डिसियन किया, I think this is part of the game, sometimes it goes in your favor, sometimes it goes to the other और सब सब से जो खुशायन बायत है कि जो दोनों बंदों ने बात की, राशिद भाई ने भी की, लांस ने भी की कि हमारे बैटर्स ने, जो रंज नहीं कर रहे थे उनको थोड़ा टाइम मिला गोगे थोड़ा सा स्लो थे, जो situation के लपसाब से, आएंगे उस तरह आएंगे जैसे आज आके, मुमेंटम चेंज किया फ्रम दे बाल वन, वो वहाँ पे मुमेंटम चेंज हुआ है, एंड़न आथिंक शान मसूद, जितना क्रैटिट उसको दिया जाए, जिस तरह आके उसने टैक किया है कि लेफ्ट एंडर था, जिस तरह उसने टैक किया रनिंग बिट्वीन दा विकर्ड, और वो दोनों की रनिंग बिट्वीन दा विकर्ड आतें कि वहाँ अगर आगर आप देखें तो वो इंटेंट की बात थी, वो जो इंटेंट नजर आया, आउस्टेंग हम आपको वो विनिंग मोमेंट्स दिखाना चाहते हैं और फिर उसके बाद आएंगे जरा, चीफ सिलेक्टर साब से गुफ्तकू करेंगे आएंजी जरा, एक दफ़ा फिर से, चीफ सिलेक्टर सिलिंग ओवे है इंसाइद पीड़ी स्पोर्ट स्टूडियो अजीव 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 बाद बाद मुबारक हो, यह तसकीन आपके जहरे पर देखे बहुत खुशी हो रही है हो सकता है पिसले बहुत सारा देन आपके लिए परिशान कुन भी गुजरे हो कैसा मैसूस करें सबसे पहले और आज क्या पॉजिटिज़ है हमारी टीम के लिए गोइंट इंट इस सेमी फाइनल आदेको डेफिनेट रिखुशी का दिन तो है और जिस तीके से कमबैक किया है पाकिसान टीम में आपके बाद से एक उपन चांस आ गया है और उसके बाद फिर इस पिच के ऊपर चेजिंग वस नोट एजी पहले मैच में ने देखा साथ आफिका ने लगल की है तो थोड़ा सा कंसरन था जब इनों के बंगलादेश की पहले बैटिंग आई तो उस ताइम लग रहा था कि शायद यह थोड़ा सा में टार्गिट इतना बड़ा ना हो जाए लेकिन जिस तरीके से वारे बालिंग की है पिच को देखते हुए कंडिशन को रीड तो वो जो जो पिरिट था वो में नदर आया उन दर फील्ड भी उसके बाद जो जिसना चेज भी हमने किया है जिसना स्पेशल हमने फिनिश किया है तो अच्छी चीज है के हर मैच के अंदर आपको डिफरेंट आपको आपको आप मैच विनर नदर आ रहे हैं को इस जो आपको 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 जो एट पोजिजा जाता है लिकिन एक और चीज का यहां पर जो मैच ने बात कि आप किया आपको आप से पूछा चाहते हैं जो आपकिसान थी डिमेंशिन्स अगर हम तीनों को जिकर करते हैं उसमें जो इस मैच से पहले हमारी एफिशेंसी थी व वर्ल्ड कप और मिडल ओर्ड को लेकर हम बहुत ज़्यादे इंकिजिटिव भी थे हम एंक्शियस भी थे कि शायद मिडल ओर्ड परफॉर्म कर पाए या नहीं लेकिन वर्ल्ड कप में जाते साथ ही इप अदर भी राउंड जहां के हमारा टॉप ओडर नहीं परफॉर्म कर और अज भी हम बात करते हैं तो आज दो हैं इलू अज घाड बन दो ऑफिकर ट्रफें को थे इस बाइस भाइसं टाइंथ में आपको लुटाइब को चेंज करने की जुरूरत है या भी प्लेट कुछ ठीकली और आपको लगता है कि को टैक्तिकल करने अज गेंदे distintosभीज क और भी नियुक्त विए विवसे अगर अपके जिए आप चेश वन 171, 80 कर रहे होते हैं, तो आपको इस चाहा है वह तो आपको पावरपले का इन्ट भी नाधर आता तो आइधिंक आज का ना था हमारा एक प्लाइन किया उखे फे विए कि एक निवा है कि क्योंकि मिए कि व कि आपने फिल्लिंग की भी बात की है तो more or less everybody is dropping catches all the top fielders they are dropping catches in this world cup so it's not only Pakistan's problem और इसी तरह पावर प्ले के भी आप जो बात कर रहे हैं तो average power play is not massive even in this world cup you know or maybe आपको 45-50 के आपको आपको नजर आएगी but I think it's more to do with the situation of the situation की demand का है वहापे तुस आप से केला चाहिए लिकिन जिस तरीके से मारा middle order के perform कर रहे हैं तो obviously that will give I think ideal scenario में going into the bigger match that will give a bit extra confidence to our top batters also पिर आप जिस चीज़ के आप बात करें power play की that will give a couple of wickets it could have been a different story so I think that was the key to keep wickets in hand especially with the new ball and the top all over bowling in the power play so I think they were waiting for the spinners to come in and you know then we saw the sweep shorts from there is one so it looked like a good plan wonderful it also helped as well that to restrict Bangladesh to under 130 that when you got into the power play you didn't have to go hammer and tongs you could actually just trust both the openers to be able to fit a good platform and that again down to the bowlers and how well shut up and shahin shahfiri went with the ball yeah I think they've been amazing and especially Shaheen I was very happy today to see him like getting back into the rhythm obviously we're hoping that he will get bit more pace in the semi-finals coming to the semi-finals but he's moving the ball so I think he's going back into the group so so are they starting to suit the subcontinent teams as we get you know deeper into the competition but I thought Shane was fantastic today the ball reversed a little bit as well today so that's that's interesting in 20 overs I told you guys I called it the two days before you know like on this ground you know when the pitches is dry and you know the Sun is out and you can get reversing and we saw the second ball the second wicket when he got it coming round the thumbs you know and angling in and you can see towards the end the ball slightly tail away for the battery delivery and and you know what's extremely extremely rough is that you know those lots around the side of the field as well well it is very very rough and the ball hits that umpires don't necessarily check the ball after that they always check it when it goes into the stands yeah but but those lots that we see with the advertising that you know couple on the right side there well yeah maybe that's the trick ball a few half volleys and it's been it's been there for a long time everybody it's been there for everybody yes Raji why do you say white ball just keep finger up let me know हुआ मैं करते हुए वाइड बॉल का पता नहीं चलता किस तरफ जा रहे है लेकिन इस वाइड बॉल का पता चला कि मार्क नजर आ रहे थे उसके पर स्विंग होने के पास आपको मार्क नजर नहीं आने चाहिए यह कंसर नहीं है वह अगर आप देखें जो लिटल ने भी बॉल लगता साइड पर क्रॉस्पे यह अब त्रो करते हैं एड यह अगर लगी यह है यह दो बूजना तरह नहीं तो बॉस पर जो पूज पर आपका स्काफम बॉजागा यह थे नहीं टिनों एजिव नों एज़ दिनों एज़ प्राइड लगा थे नहीं जा पर आप्र quarter to the semi-finals they face new zealand in sydney i'm backing them to in because i think that Sydney surface is really going to suit pakistan and then of course we've got england versus india in the second semi-final the 10th of november that's in Adelaide that's a hard one to call isn't it because everyone says indias the team to beat England could they're becoming good at the right time what's your thoughts on that i think with India obviously you know we have we we have that extra edge we got in the Asia Cup and I think that's something which we really need to kind of reflect upon you know going into the finals if we are if it is for partiality did you hear what he said no no i'm not interested in semi-finals I'm thinking about the final that's that's exactly what I'm saying and yeah I think it's going to be a good competition in between England and India because I certainly want to see how Indian openers are actually going to face the pace of the England Express you know so I think that's something which will be interesting but for now you know I will come back to where we said that the first segment obviously is for all the पाकिस्तान को वो मौका दिया जो पाकिस्तान खुद से तो शायद गवा चुका था मेरे खालत थोड़ी रियालिटी के ओपर बात करनी चाहता हूं मैं राश्वाई की तरह बढ़ना चाहूंगा राश्वाई माज़ित के साथ लेकिन मैं देखें हम पूरा तकरीब पिशे साथ साल से मेरा आपके इस सफर चलता रहा है वसीम भाई भी उसका इस्सा रहे है अलम्दल्ल्ला बीच में आते भी रहे है जाते भी रहे है मैं जो आप से बात करना चाहता हूं कि ऑरीजिनली जो हमारी सिलेक्शन होई थी अगर हम मिडल अर्डर के हवाले से बात करते है माज़ित के साथ ओस वो हमने हैधर ऐली को रखा था जेह जहें में आसिफ़ बात है हमने खुषददिल को जहने रखा था लेकिन जो हमने वर्ल्ड कॉप के अंदर देखा कि वो तीनों ही उस सिलेक्शन के क्राइटेरिया के उपर नहीं उतर पाए मुझे नहीं समझ लगी कि क्यों उनको सिलेक्ट किया गया थी सिलेक्टर सामने बैटे हैं उसे सिलेक्ट जाओंगा मैं लेकिन आपकी राइट समसे पहले लेना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है कि जो मुझे सिलेक्ट किया था और जिनों ने परफॉर्म किया है तजाद है दोनों में दो प्लेयर की जो प्लेयर थे नमबर त्री नमबर फॉर और इंग्लेंड के खिलाब जब सिलेक्ट हुए थे हैदर एंड शान मसूद वो रिप्लेयर से एक तरह से किया था वो फखर दमान को किया था अगर फखर दमान होते तो मैं भी हैदर को वच परफॉर्चुनिटी नहीं मिलती लेकिन मिली उनको भी बाल लग गया था नहीं कहले भी शान ने थोड़ा फ़ा ग्रैप किया जो मीनिंग खेली शान ने उसको उसने लिया निमर चार भी खेले उसमें भी रंस किये पाकिसान हारा भी लेकिन मुसलतल उनकी जो परफॉर्फॉर्मिस रही है ना वो एवरिज से अबब रही है लेकिन आज और कुछ मैसिज में अगर देखें तो वो बहतर बहुत जादा अपने इंप्रूफ किया शुरू में पाकिसान हारी भी लेकिन उन्होंने अपनी जगा को सर्टिफाइक किया है वो मिडिल और्डर वाके में नहीं है जैसे खुजदी शा की अपने बात की या आसिफ ली की बात की या हैदर अली की बात की वो प्लेयर बाता ना कि आपको चैस्क खेल रहा हैं आप कही हार रहे हो तो आपनी गोटियां गोटियां आप इदर से उधर करते हो तो मैं उनको जो प्लैनर हैं स्ट्रेडिजिज बनाई है चाहे वो सकना है नहीं यूसूफ पर टेरिट है या मैथ्यू हैडन है जिस तरह से उन्होंन होना चाहिए लेकिन जीत का मतलब हर्याइन है कि आपको यह नहीं नहीं से इसममेंज पान। आइंगे अप तरृornimentos रहें औधे यह जैते हैं यह चोटी यह चोटी टीम भी तगड़ी आ रही है जंबावे ने अफसेट किया बहुत बड़ा ठीक है आइरलेंड ने अफसेट किया अफसेट करने जा रहा था तो अब टीट्वेंटी जो शोटा फोर में ना इतना इजी रहा नहीं एक बिग पार्टनर्शिप लाइक एटी नाइटी जाते लांस क्याते हैं एटी नाइटी की पार्टनर्शिप गेम को चेंग कर दिए नेधरलेंड ने क्या किया बिग साइट तो बड़ी बड़ी टीम भार हो गई है हम तो स्ट्रगल करते वे जा रहे थे ना मिडिल और ही नहीं और आप वल्लकप के समी फाइनल में चले गई उस दिन क्या होगा चांट पॉंचे लगए तो चांट तक नहीं लगी तो शाम तक क्या जी मैं आठिंग इसमें मैं एक चीज़ आइड करना चाहूंगा जो आप बात कर रहे हैं क्रेडिट गोस्ट तो पाकिस्तान मतलब जो है ना वो अम पहले बात करें ने ने पहले मैं उस मैं मैं मुव करें मेरा जो क्राइड मानलब जो तीम आज पहुंची है भारा जिस अब चाहूंगा जो भी रिसोर्सित यजिस तरह भी वो पहुंचे हैं हम समी फाइनल में कुछ भी बले हम कहें वह इार इंद समी फाइनल नो क्वेस्ट अबाउट डैट लेकिन यह आज यहाँ पे हैं तो मैं यह इनके ऊपर रखूँगा मैं यह कहा हूँ कि जो आप सुआल करना चारे थे उसको मैं आगे यह दूरूर करूँगा कि आपने जो हारे सहब वो जिसकर उनका वो आए हैं दो मैच कहले हैं आउट्स्टैनिक परफॉर्मस जिसना पिछले मैच में उनने नोकिया को कहला है जिसना है एक ग्लिम्स हमें एक नजर आया है मेरे कहने का मकसद है कि आपने मिडल ओर्डर में खुछ दिल को इस पूरे टोर्नामेंट में आपने नहीं खलाया आप जो डिजर्व में से लड़का लाते हैं और उसको आप खिला देते हैं आप जो अपनी टीम को मिडल ओर्डर को बैक कर रहे थे सारे लोग तो उस पर मैं आप लोगों क्रेडिट देता हूं कि यह अच्छी बात है आप कर रहे थे इसका मुझे बताएं कि क्या प्रोसस इसके पीछे क्या था कि आप उसको ले के आए और उसको आपने मिडल में खलाया आप पिन पॉइंट करेंगे एक एक प्लेयर के उपर अब इसी से टीम स्पॉर्ट ति नोट नेस listeners कि आपके पंगरार तो उसका यहांपर होता है यह अज पाकिसितान जीता है Definitely आज पाकिस्तान का दिन था खाला कि ऑपाकिस्तान और बॉंगलादेस के मैच को अगर आम आप देखे तो वो कोई इतना नहीं जीता है किनों ने 8-10 उबर में चेस कर दिया ये तो उनके बावर रिजमान अगर जिस दिन खड़े हो गए ना जिस दिन वो 10 से ज़्यादा उपर खेल गए ना तो मुझे लग रहा Australian condition में पाकिस्तान हारेगा उनके नीचे के जो best man है अगर आप देखें इफ्तिकार, सादाब और अभी हारेस आया है basically उनका main तो मुझे इफ्तिकार एहमद जो सबसे अच्छा खेल रहे है साथी साथ जो सादाब खान है उनकी जो दो performance रही है सादाब खान तो यार outstanding मतलब सबसे अच्छा अगर अभी और इस वर्ल्ड कप में देख रहा है तो वो सादाब खान देख रहा है वाल से, बैट से, फ्वील्ड से, सब कुछ मतलब वो विल्कुल 3D प्लेयर है तो वो एक extraordinary performer है पाकिस्तान के लिए इफ्तिकार रहमद हो गए ये लोग पाकिस्तान के अभी middle order को बहुत strong मनाय हुए है और पाकिस्तान, South Africa के खिलाब जो match जीता है, इनी की वज़े से जीता शाहिन अफ्रीदी भी form में दिख रहा है साथ हारेस राफ कुछ थोड़ा सा, मतलब वो performance नहीं दे रहा है जो उनसे expectation है और वसीम जूनियर, शाहिन अफ्रीदी बॉलिंग भी काफी जवर्जस थे तो पाकिस्तान की टीम भी है मैं बोल रहा हूँ, ये सबसे खतरनाक टीम इस वर्ल्ड कप की अपने दिन पर किसी भी को भी हरा सकती है और अपने दिन का रना रहा है दिन रहेगा तो वो जीतेगी इंडिया की बात करें तो इंडिया के साथ अभी सीन ऐसा है कि आज का जो मैच था आप देख सकते हो सूर्य कुमार याद आओ आज विराट भी नहीं चले सूर्या की एक पारी जवर जस्त पारी, साथ ही साथ थोड़ा बहुत कॉंट्रिविशन केल राहुल से मिला और मतलब यार रोहिश शर्मा को यारब दो मैच जो बचे हैं इन में चलना होगा यार अगर आप इन दो मैच में चल गए ना तो MS धोनी की तरह 2011 में MS धोनी का पूरा वर्ल्ड का बच्छा नहीं जा रहा था फाइनल में चले वो तो उसी तरीके का कुछ स्थीन होगा रोह शर्मा आप हमेशा याद रखे जाओगे तो ये दो मैच में आप प्लीज चलो आप बहुत बड़े प्लेयर हो उमीद करते हैं भगवान से प्रातना करते हैं कि आप चलोगे साथ ही साथ उमीद करते हैं कि यार विरहट खोली दो मैच में और चल जाए सूरिया का यहीं फॉर्म रहे और बच्चेस बच्चेस रन की पारी पांड्या से रिशप पंस से और केल राहूल से